नमस्कार दोस्तों, मैं रक्षित आपका इस video में स्वागत करता हूं। दोस्तों ये मेरा एजुकेशनल video है। इस video में आपको बताने वाला हूं कि service Book में क्या-क्या चीज़ें मेंशन होती है। जैसा आपको पता है कि जब कोई एम्प्लॉय जॉब करता है, सरकारी जॉब करता है, तब से उसकी service Book स्टार्ट हो जाती है, तब से उसके service Book में सारी चीज़ें एंट्री होने लगती है। तो क्या-क्या service Book में एंट्री होती है, क्या-क्या चीज़ लिखी जाती है, ये आज मैं आपको इस video में बताऊंगा। तो इस video में आपको ये भी बताऊंगा कि अगर कोई जॉब कर रहा है, अभी जॉब कर रहा है, वर्किंग में है, तो उस समय क्या-क्या एंट्रीज होती है, और जब रिटायर हो जाता है वो तो उसके बाद भी एंट्री होती है service Book में, तो उसके बाद क्या एंट्री होती है। तो चलिए शुरू करते हैं इस video को और मैं आपको बताता हूं service Book में क्या-क्या चीज़ें एंट्री होती हैं किसी एम्प्लॉय की या फिर सरकारी सेवक की। सबसे पहले service Book में जब आदमी ज्वाइन करता है, कोई सरकारी सेवा ज्वाइन करता है, तो उसमें सबसे उसका नाम, date of birth, date of appointment, उसके फादर का नाम, अगर उसकी शादी रखी हो रखी है तो उसकी वाइफ का नाम, अगर वो लेडी है तो उसके हस्बैंड का नाम, और उसका date of appointment, date of retirement, सब चीज़ें, उसका पूरा बायोडेटा service Book में मेंशन होता है। तो ये तो हुआ पहला पॉइंट। दूसरा है लीव अकाउंट की पूरी इंफॉर्मेशन। लीव अकाउंट यानी लीव इनकैशमेंट, जब आप रिटायर हो जाते हो उसके बाद जो पेमेंट मिलता है, लीव अकाउंट की पूरी information, E L, P L, half pay leave, earn leave, casual leave, commuted leave, ये सब लीव service Book में एंट्री होती हैं। उसके बाद इन सबको वेरीफाई किया जाता है, साइन होते हैं बड़ी अधिकारी के, और फिर आपको पूरा पेमेंट मिलता है आफ्टर रिटायरमेंट। तो लीव अकाउंट की जितनी भी आपकी छुट्टियां हैं, जितनी भी अलग-अलग जो छुट्टी हैं, उन सब की एंट्री service Book में होती हैं और वो वेरीफाई होती हैं किसी बड़े अधिकारी के द्वारा। ये तो हुआ दूसरा पॉइंट। अब चलते हैं तीसरे पॉइंट की तरफ। तीसरी एंट्री होती है पे फिक्सेशन की, यानी जब जब आपकी पे रिवाइज हुई, कोई प्रमोशन हुआ, प्रमोशन के ऑर्डर होते हैं service Book में, कब प्रमोशन हुआ, कौन सी डेट को हुआ, किस मैट्रिक्स के अनुसार आपकी पे फिक्स करी गई, पुराना ग्रेड पे क्या था, जब प्रमोशन हुआ तो नया ग्रेड पे क्या हो गया, तो पूरा फिक्सेशन की एंट्री आपके service Book में होती है। प्रमोशन की पूरी एंट्री आपकी होती है बस, और उसके ऑर्डर्स होते हैं, प्रमोशन के ऑर्डर उसमें चिपकाए जाते हैं या फिर एंट्री करी जाती है और फिर वो बड़े अधिकारी के द्वारा उसमें नीचे साइन होते हैं। तो पे फिक्सेशन की पूरी जानकारी आपकी service Book में होती है। चौथा पॉइंट है last pay certificate. Last pay certificate का लेटर भी उसमें होता है। लास्ट पे सर्टिफिकेट है जब आप रिटायर हुए उस टाइम जो आपने लास्ट पे ली उसकी सर्टिफिकेट आपका सर्विस में होता है। लास्ट पे सर्टिफिकेट जिसे हम बोलते हैं, उसमें आपकी बेसिक पे, एच आर ए, जो भी चीज़ें हैं जो आपकी इंक्लूड हैं, वो सब आपके मेंशन होती है service Book में। उसका एक लेटर होता है लास्ट पे सर्टिफिकेट का, वो चिपकाया जाता है service Book में। अब चलते हैं पांचवा point, joining letter. Joining letter भी आपका service Book में इंक्लूड होता है। जब आप ज्वाइन करते हो तो उस टाइम ज्वाइनिंग लेटर होता है, लेटर टाइप किया जाता है, ज्वाइनिंग लेटर जिसे आप लेते भी हैं, तो उसकी एक कॉपी service Book में भी चिपकाई जाती है। तो ज्वाइनिंग लेटर भी मेंशन किया जाता है service Book में। फिर छठा पॉइंट है सर्विस वेरीफाइड। जितनी भी आपकी सर्विस है, कितनी टोटल क्वालिफाइंग ऑफ सर्विस है, जब आप रिटायर होते हैं तो कितने साल की आपने सर्विस करी, उसकी पूरी इंफॉर्मेशन आपकी service Book में होती है। बल्कि वो वेरीफाइड भी की जाती है, किसी बड़े अधिकारी द्वारा उसे जांच किया जाता है, उस पर स्टैंप लगाई जाती है उस अधिकारी की और उस पर वो नीचे साइन करता है कि इस एम्प्लॉय ने इस इतने तारीख तक पूरी सर्विस करी, उसके बाद इस तारीख को रिटायरमेंट हो रहा है ये, तो वो नीचे वेरीफाइड करता है और साइन करता है और मोहर लगाता है, तब जाके आपके आगे के पेपर्स जाते हैं, तब आप रिटायरमेंट के पूरे हकदार होते हैं सही से, तब आपको पूरा पे किया जाता है। तो सर्विस वेरीफाइड भी होती है service Book में। सातवां पॉइंट है एडिशनल इंक्रीमेंट की एंट्री। अगर आपको कोई एडिशनल इंक्रीमेंट मिला है या कोई चीज़ एक्स्ट्रा पैसा मिला है, उसकी भी एंट्री service Book में की जाती है। एडिशनल इंक्रीमेंट या फिर डीए बढ़ा है किसी चीज़ में, तो अगर आपको सैलरी बढ़ी हुई मिल रही है डीए के कारण या फिर एडिशनल इंक्रीमेंट के कारण, तो उसकी एंट्री भी service Book में होती है, वो भी वेरीफाइड होती है। आठवां पॉइंट है पे रिवाइज की एंट्री। मान लीजिए कोई पेंशनर रिटायर हो गया और उसकी जो service Book है वो विभाग में है, अगर उसका कुछ रिवाइज हुआ है, अगर उसकी कुछ पेंशन रिवाइज हुई है या फिर पे पे रिवाइज हुई है, तो उसकी एंट्री भी service Book में की जाती है। अगर किसी पेंशनर की पे पेंशन रिवाइज हुई है, उसे पेंशन बढ़ी भी मिली है, तो जो पे रिवाइज का ऑर्डर है जिसमें पेंशन उसे बढ़ी भी मिली है, तो उसका ऑर्डर भी service Book में चिपकाया जाएगा, उसकी एंट्री करी जाएगी कि पुरानी बेसिक इतनी थी, अब जो नई रिवाइज हुई है उसकी बेसिक इतनी है, तो वो भी लिखा जाता है service Book में। तो उसकी एंट्री भी होती है पे रिवाइज की या फिर पेंशन रिवाइज की। फिर नवा पॉइंट आता है फॉरेन सर्विस की एंट्री। जहां तक एम्प्लॉई है, अगर कहीं वो बाहर जाता है जॉब करने या फिर कहीं ट्रांसफ़र हो जाता है या फिर कहीं वो कहीं जाता है दूसरी जगह, तो उसकी एंट्री भी service Book में की जाती है, जिसे हम फॉरेन सर्विस की एंट्री बोलते हैं। अगर वो कहीं बाहर जाता है या कहीं भी जा रहा है, वो किसी यात्रा भत्ता पे या फिर कुछ काम करने जा रहा है वो किसी सरकारी विभाग के द्वारा सरकारी काम से, तो फॉरेन सर्विस जितने दिन उसने लगाए वहाँ पे, उन सब की एंट्री service Book में होती है। दसवां पॉइंट है मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट की एंट्री। जब कोई आदमी आ, सरकारी सेवा ज्वाइन करता है तो एक मेडिकल टेस्ट होता है उससे पहले, तो उस लेटर को भी हम service Book में लगाते हैं, उसकी एंट्री भी service Book में लगाते हैं कि ये जॉब करने के लिए पूरी तरह से फिट है, बिल्कुल ठीक है। तो मेडिकल सर्टिफिकेट की भी एंट्री service Book में होती है या फिर वो लेटर चिपकाया जाता है service Book में। ग्यारहवां पॉइंट है नॉमिनेशन फॉर्म ग्रेजुटी।
उसका भी फॉर्म, जो नॉमिनेशन फॉर्म है ग्रेजुएटी का या फिर जो Commutation का है रिटायरमेंट के वक्त या रिटायरमेंट जब हो रहा हो वो, तो नॉमिनेशन फॉर्म भी चिपकाया जाता है, उसमें उसका जो भी नॉमी नॉमिनी है, फैमिली मेम्बर, उसका नाम होता है उसमें, तो वो फॉर्म भी Service Book में चिपकाया जाता है। तो ये ये चीज़ें मैंने आपको बताई कि ये ये सब चीज़ें Service Book में मेंशन होती हैं। और एक और चीज़ है, अगर Service Book आपकी खोती है या फिर किसी अधिकारी द्वारा या फिर कर्मचारी द्वारा Service Book खो जाती है तो उसे जॉब से भी टर्मिनेट किया जा सकता है, ये रूल में है। तो Service Book, जैसा कहते हैं कि Service Book बहुत ही संभाल के रखनी चाहिए किसी भी अधिकारी को या फिर जो कर्मचारी है जो ऑफिस में है, ताकि जो व्यक्ति मर गया है या फिर उसकी कोई डिटेल चाहिए या फिर कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए आगे ज़रूरत पड़ने पर, तो Service Book के थ्रू पता लगा लिया जाए कि ये आदमी था, ये इस टाइम रिटायर हुआ था, ये इसका पीपीओ मेंशन है। दूसरा, पीपीओ की इंफॉर्मेशन कि इसका ये पीपीओ बना, ये पीपीओ नंबर है, ये इसके फैमिली मेंबर्स हैं, इसका भी पूरी डिटेल Service Book में मेंशन होती है, बाकायदा एंट्री करी जाती है उसकी, ताकि आगे भविष्य में कभी भी ज़रूरत पड़े उस एम्प्लॉई की इंफॉर्मेशन खोजने के लिए तो उस Service Book के थ्रू हम पता लगा लें कि ये एम्प्लॉय था पुराना और इसकी ये ये डिटेल्स हैं। तो Service Book एक video बनाने का मेरा ये भी माध्यम है कि Service Book अगर आप यूज़ कर रहे हैं या फिर एंट्री करते हैं Service Book में, तो आपको Service Book बहुत ही संभाल के रखनी पड़ती है, किसी भी एम्प्लॉय की या कुछ भी, पूरे अच्छे से संभाल के रखें और उसे खोने ना दें। तो अगर आपको ये video अच्छा लगता है तो video को लाइक करें और चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। एक और बात मैं आपको बताऊंगा, आप video देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, तो आपको खाली बटन ही तो दबाना है और बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि आपको नोटिफिकेशन और नए वीडियोस मिलते रहें। तो अगर आपको video अच्छा लगता है तो video को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Service Book से रिलेटेड आपको कुछ भी क्वेश्चंस हैं या फिर कुछ भी आपको समझ नहीं आया तो आप डायरेक्ट आप मेरे को comment कर सकते हैं। Thank you very much. खुश रहिए, आबाद रहिए।